मित्रों, आपको केवल ये उपाय सात दिनों तक उपयोग में लाना है। आपके शरीर में कैसा भी रोग हो, दोष हो, बीमारी हो, पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगी। आज भी हमारे आयुर्वेद में, हमारे वेदों में, हमारे पुराणों में कुछ ऐसे गुप्त उपाय और गुप्त मंत्र छुपे हुए हैं जो आपकी हर बीमारी को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। अगर आपके शरीर में भी कोई सी भी बीमारी है तो इस वीडियो को पूरे ध्यान लगाकर ज़रूर सुनिएगा। मित्रों, आपके शरीर में कुछ भी बीमारी हो, आपके, आपको जाना है तुलसी के पौधे के पास। ये देख लीजिए, तुलसी का पौधा है। तुलसी के पौधे को प्रणाम करना है। प्रणाम करके आज्ञा मानना है, मांगना है कि हे तुलसी माता, मैं आपके पौधे से सात पत्तियां तोड़ रहा हूँ और आपको यहाँ से सात पत्तियां तोड़ लेना है। कितनी? सात पत्तियां यहाँ से आपको तोड़ लेना है। अब इन सात पत्तियों को तोड़कर आपको आपके घर जाना है। कहाँ पर जाना है? घर में। जहाँ पर घर में आपका भगवान का मंदिर है वहाँ पर जाना है। भगवान के सामने इसे भीख मांगना है, क्योंकि हम भगवान से कुछ मांग रहे हैं, भगवान से हम आशा कर रहे हैं कि भगवान हमारे रोग दोष को ख़त्म करेंगे। भगवान के सामने ऐसे करना है और एक मंत्र का जाप करना है, ओम ह्रीं क्लीं हनुमान जी महाराज रोग विनाशाय नमः स्वाहा। इस मंत्र का इक्यावन बार जाप करना है। आपके शरीर में जो भी रोग हैं, दोष हैं, वो आपको भगवान को बता देना है और भगवान से प्रार्थना करना है कि हे भगवान, मैं इस रोग से बहुत ही ज़्यादा परेशान हूँ, इस रोग को, इस बीमारी को पूरी तरीके से मेरे शरीर से ख़त्म कर दो। और इन सातों पत्तों को आपको ग्रहण कर लेना है, खा लेना है। ये तरीका आपको आजमाना है सात दिन। सात तुलसी पत्र के तरीके को सात दिनों तक आजमाइए, सच्चे मन से आजमाइए, प्रेम से हनुमान जी महाराज की भक्ति करते हुए इस उपाय को आजमाइए। दुनिया का कोई सा भी रोग हो, दुनिया की कोई सी भी बीमारी हो, इस उपाय के सामने नहीं टिक पाएगी।